वेल्कम टो आवर चैनल ग्रेविटी कोचिंग सेंटर क्लास 10 चैप्टर लिनियर एक्वेशन इन टू वैरियावल्स कोसे नमबर 8 इसको इसको हम कैसे इजी वेसे सॉल्ब कर सकते हैं हम देखते हैं तो ऐसे किसमें आप क्या करो इसको अगर आप इजी से सॉल्ब करना तो पह है एक्स और वान बाइवाय यह दोनों ही इक वेसेशन में है तो पहले हम लेट खेले तें लेट लिटर घ्र भान ऑपन एकस बी P and 1 upon Y B Q और यह 1 by X और 1 by Y के जगा हम रिप्लेस कर देते हैं P और Q तो यह जो equation फ़र्म होंगे वो A square P minus B square Q equal to 0 और तो इसको हम फ़र्स्ट एक्वेशन ले लेते हैं और जो दूसरी जो equation फ़र्म होगे वो A square P P plus B square A Q equal to A plus B अब हम इन में किसी भी टर्म को identical करना चाहिए या तो आप P वाले केस को कर लो या आप Q वाले को कर लो हम इसमें यह plus minus का sign और रेडी भले से आना तो हम यह Q वाले टर्म को identical करेंगे तो first equation को आप क्या करो A से multiply कर दो तो यह identical हो जाएगा करने को one से तो multiply करने से यह जो equation change हो कि क्या होगा यह A Q P minus A B square Q equal to 0 और जो दूसरी equation होगी वह A square B P यह तो as it is हो जाएगा यह A B square Q equal to A plus B अब हम दोनों equation को add कर देते हैं तो add करने से यह part cancel हो जाएगा और इधर वाला जो part होगा तो वह A Q plus P plus A square B P equal to A plus B अब फर्स्ट वाले part में हम क्या कमन लेंगे एक तो इसमें A square कमन आ जाएगा और P तो यह A plus B वेचेगा equal to A plus B तो देर्फोर P equal to A plus B upon A square A plus B तो यह part तो cancel हो गया तो यह हो गया one upon A square यह P की value होगी अब इस P की value को आप यह तो फर्स्ट में यह second में put कर लो तो इसको हम फर्स्ट में put करेंगे तो इससे क्या होगा वह easy हो जाएगा putting P P equal to 1 upon A square in equation first so we get the first equation A square P P minus B square Q equal to 0 implies that A square multiply 1 by A square equal B square Q equal to 0 A square A square cancel तो यह 1 और B square minus Q को right side ले जाएगे तो यह plus में हो जाएगा B square Q and therefore Q equal to 1 by B square तो अब हमारे पास अब हमारे पास P और Q की वैलू आ गया है P के जो वैलू है वह 1 by A square और और Q की जो वैलू है वह 1 by B square और P को हमने क्या सपोज किया था 1 upon X equal to 1 upon A square और Q की जो हमने लेट लिया था हो 1 by Y equal to 1 upon B square अब हम इनका reciprocal कर देंगे तो इसका reciprocal X होगा और इसका reciprocal A square होगा और Y equal to B square so which is the required answer